जी हाँ, नमस्कार मित्रों, आज है फोर्टीन जनवरी यानी शुक्रवार। लोहड़ी, संक्रांति, पोंगल और बिहू के अवसर पर सभी सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। और ये इंडियन एक्सप्रेस ने कहा है कि क्योंकि ये जो आज पब्लिक हॉलीडे तो उसके चलते कल शनिवार को इंडियन एक्सप्रेस अखबार नहीं छापेगा, तो मैं सैटरडे कोई डेली Current Affairs वीडियो नहीं बनाऊंगा। संडे में वैसे भी वीडियो नहीं बनाता, तो सीधा अब मंडे हम मिलेंगे और वहाँ पर संडे और मंडे दोनों के Current Affairs देख लेंगे। अब मैं देखता हूँ कि कुछ बार ये इंडियन एक्सप्रेस और the Hindu public holiday के नाम पर दूसरे दिन बाकी भारत में तो अखबार नहीं छापते, लेकिन दिल्ली में फिर भी उनका एडिशन आता है। तो कुछ जो बाबू सोने होते हैं वो ऐसे कि नहीं मैं तो न्यूयॉर्क या ब्रुकलिन में रहूं लेकिन मुझे वहाँ सच्चा प्यार नहीं मिल रहा है तो मैं गौथम सिटी चला जाऊंगा। ऐसा करके पढ़ने मत बैठो भाई, क्योंकि prelims को अभी चार महीने और बाईस दिन ही बाकी है। तो Current Affairs आया तो देख लिया, नहीं आया तो कोई लपक के डेली एडिशन पढ़ने की जरूरत नहीं है। हिस्ट्री ज्योग्राफी वो सब आप कंप्लीट करिए, थियरी दो दिन आपके पास हैं अब। मित्रों ये लास्ट वाली जो UPSC mains exam जनवरी 2022 पिछले हफ्ते चल रही थी, और mains पेपर थ्री आप जानते हैं उसमें economy, agriculture, food processing, science, environment, security के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो Economy के जो प्रश्न पूछे गए, Budget के पार्ट्स 2015 में जीडीपी कैलकुलेशन में क्या चेंजेस किए गए, वी शेप रिकवरी हुई है कि नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट से कैसे भारत को मदद मिलती है, वो सब के model answer, approach to answer, common mistake, उस पर मैं फ्री वाली क्लास करने वाला हूँ मंगलवार रात नौ बजे। उसका सब रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, फ्री अनलॉक कोड यूज़ करें Mrunal.org। हाँ, तो आज मुद्दा ये है कि Thursday thirteen and fourteen Friday को Current Affairs में जाने लायक चीज़ें क्या थी। एनवायरनमेंट के कुछ समाचार थे, India state of forest report और उसके अलावा इधर उधर के Polity Economy के समाचार खत्म करते हैं। एनवायरनमेंट फ्लोरा फोना के नाम पे कंबोडिया में जो लैंड माइंस हो उसे सूंघकर पता लगाने वाले चूहे की मौत हुई, उसको मेडल मिला था। हम पढ़ने नहीं बैठेंगे क्योंकि ऐसा कोई भी इंटरनेशनल सेलिब्रिटी एनिमल UPSC ने पूछा हो prelims में, मुझे दिखता नहीं पुराने पेपर्स में, इसलिए इसका मैं रिस्क ले रहा हूं कि ये नहीं पढ़ेंगे। फिर अगर पूछना शुरू करें तो अगले साल पचास ऐसे एनिमल की लिस्ट बना देंगे, अभी नहीं करना है। बड़ी चीज़ क्या आई, India state of forest report. Bharat में वनों की स्थिति के बारे में बाई एनुअल मतलब हर दो दो साल पे रिपोर्ट पब्लिश किया जाता है। अब ये रिपोर्ट में क्या जानने लायक था, तो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर किन स्टेट्स में बढ़ा है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा, कर्नाटका, झारखंड। और सबसे ज़्यादा कहाँ कम हुआ है, तो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय।
अब ये क्या क्या क्लासिफिकेशन होता है, कौन से इलाके में कितना बड़ा है, कम हुआ है, वो सब चीज़ मैंने यहाँ पर लिख दी है, आराम से देख लेना। टेक्स्ट वाली चीज़ ये पढ़ के मैं 40 मिनट खींचूँ, उससे अच्छा कि 20 मिनट पढ़ के आप ख़त्म करो। सब कुछ आपको मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल Mrunal.org पे, और पूरे महीने का जमा होगा तो मैं पीडीएफ भी बना देता हूँ। इसमें एक और जानने लायक चीज़ ये थी कि नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स कौन कौन से, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, असम, यहाँ पर फॉरेस्ट कवर, वन आवरण काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन ये लेटेस्ट रिपोर्ट में पाया गया कि धीरे धीरे कम हो रहा है। और उसके उसने अलग अलग कारण बताए, नेचुरल कैलेमिटी, ये ब्रह्मपुत्रा नदी में बड़ी बाढ़ आ जाए, लैंडस्लाइड्स, <clears throat> भूस्खलन हो जाए, एंड डेवलपमेंट एक्टिविटी के नाम पे ये जो हाईवे बनाए जा रहे हैं, पुल बनाए जा रहे हैं, डैम्स बनाए जा रहे हैं, thermal power plant, they, they could be causing some problems. And jhum cultivation या शिफ्टिंग कल्टीवेशन की जहाँ जंगल काट के वहाँ पर खेती बाड़ी की जाए, फिर कुछ टाइम बाद दूसरे एरिया का जंगल काट के वहाँ खेती बाड़ी की जाए। So these are all the problems. Administrative problem भी है। बाकी सब स्टेट्स में, बाकी सब राज्यों में क्या होता है कि जो स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, वन विभाग होता है, वो जंगल की रक्षा करता है, लेकिन ये उत्तर पूर्व नॉर्थ ईस्ट में एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर डिवाइडेड। कुछ ऐसा काम होता है कि जो सरकारी वन विभाग करे, और कुछ ऐसा काम होता है कि उनकी जो अपनी ऑटोनोमस हिल काउंसिल होती है, स्वायत्त पहाड़ी परिषद, वो उसका सब मैनेजमेंट, कम्युनिटी फॉरेस्ट मैनेजमेंट देखती है, जिसके चलते जिम्मेदारियों का विभाजन हो जाता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर डिवाइडेड, तो अच्छे काम हो नहीं पाते। फिर तीसरी सबसे बड़ी बात क्या थी ये India state of forest report में, तो पहली बार उसने ये tiger reserve, Gir lion forest sanctuary, वो सब के बारे में उसने अलग से बताया कि वहाँ कितने ज़्यादा जंगल विस्तार हैं। तो हमको याद रखना है, पक्के टाइगर रिजर्व या पेक्के टाइगर रिजर्व जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, उसमें सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर है, 97% of its area is covered by forest. Arunachal Pradesh की तरह ये रहा अरुणाचल प्रदेश, उसमें ये पेक्के टाइगर रिजर्व जहाँ सबसे ज़्यादा वन विस्तार है, out of all the tiger reserves. Polity के समाचारों उसमें सेक्युलरिज्म, धर्मनिरपेक्षता, बात ये चल रही है कि जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन ने सब कॉलेजों को ऑर्डर दिया है कि मकर संक्रांति होने वाली है तो सामूहिक रूप से सूर्य नमस्कार करो और वो सब बड़ी बड़ी इवेंट जोर शोर से उसको दिखाओ। तो कश्मीर के सब पॉलिटिकल पार्टी नाराज़ हैं कि ये सब हिंदू रीति रिवाज हम पर थोपे जा रहे हैं, जबकि ईद का जश्न इतनी जोर शोर से नहीं मनाया जाता है वगैरह वगैरह। फिर कॉम्बेटिव फेडरलिज्म में वो कुछ दिन पहले याद करो, वो पंजाब के पुल पर प्राइम मिनिस्टर का काफिला था, वो रुक गया था। सुप्रीम कोर्ट ने उस पर जस्टिस इंदु मल्होत्रा कमेटी बनाई है कि सब किसने क्या गलती की उसको इन्वेस्टिगेट करो, क्या रिपोर्ट आएगा तो कुछ देखेंगे। यही सब कॉम्बेटिव फेडरलिज्म, झगड़ालू संघवाद में आप जानते हैं सेवन शेड्यूल, सातवीं अनुसूची, उसमें तीन लिस्ट होती है, union list, state list, concurrent list.
Lastly some residuary subjects. उस हिसाब से केंद्र और राज्यसभा, राज्य सरकार के विधानसभा में सब कानून बनते हैं। तो पाया ये गया कि पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन वो सब स्टेट की जिम्मेदारी है, लेकिन केंद्र सरकार भी ज़रूरत पड़े तो अपने केंद्रीय पुलिस बल, central arm police forces, state की मदद के लिए भेज सकता है। तो इलेक्शन में वो भेजना चाहिए, नहीं भेजना चाहिए, या एक्स वाई जेड प्रॉब्लम में कुछ बार लड़ाई हो जाती है। So that too is a issue. और वहाँ और ज़्यादा क्लैरिटी की जाए कि एजुकेशन, हेल्थ, एग्रीकल्चर किसने करना है, क्या डिलीवर करना है यूनियन या स्टेट ने, वो जब तक क्लियर नहीं होगा अच्छे से तो ये जितना भी फार्म लॉज में झगड़े हुए वगैरह रिपीट होते रहते। पर्सनल न्यूज़ अपॉइंटमेंट में इसरो के नए चीफ कौन? Doctor S Somnath. फिर एजुकेशन के नाम पर एक national education alliance for technology यानी नीट है। ये ऐसा कि प्राइवेट सेक्टर के सब ये जो ऑनलाइन एजुकेशन कंपनियां हैं वो गरीब बच्चों को फ्री में अपना कोर्स दे दे या उनको ये मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप दे दें वगैरह वगैरह चीज़। तो that is national education alliance for technology. Education में एक और मामला चल रहा है कि जिम्बाब्वे, तो कोरोना के चलते जब स्कूल बंद थे तो जिम्बाब्वे और दूसरे अफ्रीकी देशों में लड़कियों के जल्दी जल्दी शादी करवा दी माँ बाप ने कि ये घर पे बैठे और ये सब बोझ है, और वो सब बहुत कम उम्र में गर्भवती हो गई, दे बिकेम प्रेग्नेंट। अब उनकी सब पढ़ाई और मानव विकास चिंता का विषय है। आगे मुद्दा है Ethics, और Ethics में एटीट्यूड टुवर्ड्स वीमेन। तो उसमें बात यह है कि ये क्या है, ट्वेंटी फाइव क्वार्टर डॉलर मतलब पच्चीस सेंट का सिक्का अमेरिका में। तो वहाँ पर ऐसी कुछ मुहिम चल रही है कि वहाँ पर अमेरिकी इतिहास में जिन महिलाओं ने बहुत ज़्यादा योगदान दिया हो, women who contributed greatly in the American history, उनका फोटोग्राफ डाला जाए। तो ऐसा पहला फोटो डाला गया है पोएट माया एंजेलो, जो कि एक ब्लैक वीमेन थी और कविताएं लिखती थी। तो ये सबसे क्या होता है, सिक्के लोग यूज़ करते हैं और वो उसमें फ़ोटो देखते हैं, तो so they will remember and respect the women कि ऐसा नहीं है कि पूरा जो इतिहास है उसमें सिर्फ राजाओं ने और सेनापतियों ने और पुरुषों ने ही सब काम किए थे, महिलाओं का भी काफ़ी योगदान है। ये क्या ऐसे एक एक मुद्दे करके how to increase या change the attitude towards women, वो सब में आप एग्जाम्पल कोट कर सकते हैं। फिर इंटरनेशनल रिलेशन डिफेंस में अब लंबी चौड़ी ये जो कहानी है उसका एक लाइन में बोलना हो कि अफ्रीका में चीन अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहा है। क्यों? वहाँ से डायमंड माइनिंग, फिर ये कॉपर और दूसरे धातुओं की खनिज उसको चाहिए, अपनी प्रेजेंस बढ़ानी है, अपना सामान एक्सपोर्ट करना है, उसके लिए वो भी काम कर रहा है। और सामने अमेरिका भी अपना वर्चस्व बनाने के लिए विश्व बैंक द्वारा अफ्रीकी देशों को लोन में ज़्यादा पैसा देने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसी, सुरक्षा नीति, वो तो हमने देखी थी आगे भी कि इकोनॉमिक इंटरेस्ट, आर्थिक हितों का खास ख्याल रखा जाएगा। अब एक और पॉइंट सामने आता है कि उसने ऐसा लिखा है अपनी सिक्योरिटी पॉलिसी में, peace with immediate neighbours including India, Bharat के साथ साथ सभी अपने पड़ोसी देशों के साथ शांति हो, ऐसा उनका उद्देश्य रहेगा।
फिर कुछ Economy, तो डिजिटल पेमेंट और उसमें आप जानते हैं क्रिप्टो करेंसी। ये American reality star Kim Kardashian और ये कोई बॉक्सर है फ्लॉयड मेवेदर, तो क्रिप्टो करेंसी कंपनी थी कोई इथेरम मैक्स, उसने इनको ढेर सारा पैसा दिया कि आप सोशल मीडिया में अपने सब फॉलोअर्स को कहो कि 25 दिन में पैसा डबल, आंखें बंद करके इन्वेस्ट कर दो, तुम लोग मेरे ब्लाइंड फॉलोअर्स हो, तुमको ये करना है, और सब पैसे लोगों ने पैसा इन्वेस्ट किया और डूब गया। तो इनके खिलाफ अब मुकदमा चल रहा है। So again dangers of crypto currency, apprehensions of crypto currency. अभी आपको याद हो कुछ दिन पहले ये जो General Studies Mains पेपर 1 पूछा गया, उसी में कि what has been the impact of crypto currency in global society and Indian society. तो ग्लोबल सोसाइटी में क्या ये सब लोगों ने गंद मचा के रखी है। ऐसा ही ये सोशल मीडिया और पब्लिक का पैसा डूब जाए, एक और समाचार आज हमें मिलते हैं for economy pillar 1 C, share market और mains पेपर 3 में साइबर सिक्योरिटी। सेबी ने कुछ ऐसा पाया कि सपोज ये कोई फालतू कंपनी जिसका आपने कभी नाम नहीं सुना हो, इसका चार्ट हो, और ये इधर देखो ये वाला जो बन रहा है वो पॉइंट है करीब तीन रुपये, तीन रुपये में एक एक शेयर मिलता हो। अब मान लीजिए कोई ऑपरेटर मतलब शेयर मार्केट को मैनिपुलेट करने वाला आदमी एक साथ बड़े जत्थे में ये सारे शेयर खरीद ले तो क्या होगा, ऑनियन की अचानक मैरिज की सीजन में डिमांड बढ़ जाए तो प्राइस बढ़ जाएगा। तो एक एक आदमी ज़्यादा ज़्यादा खरीद रहा है तो इसका प्राइस पाँच रुपये, चार रुपये, पाँच रुपये बढ़ने लगेगा। और फिर ऐसे ऑपरेटर टेलीग्राम सोशल मीडिया में अपने सब फॉलोअर्स को टिप्स देना शुरू करते हैं कि तुम भी खरीद लो, ये तो पाँच रुपये का दस रुपये हो जाएगा, और वो खुद खरीद के वहाँ तक पहुँचा भी देंगे। फिर बाकी सब लोग वो भी जो बोले निवेशक हैं वो भी इन्वेस्ट कर लेंगे। तब वो क्या करेगा, जो ऑपरेटर ने तीन चार रुपये में इधर खरीद के रखा है वो सारे शेयर्स वो डंप कर देगा और वापस वो गिर जाएगा, तो आपका पैसा लूट के वो चला गया। ऐसा कुछ सेबी ने छः अलग अलग लोगों के सोशल मीडिया अकाउंट से पाया कि वो ऐसे काम कर रहे थे और उनको सब एक्शन ले रहा है, पेनल्टी लगा रहा है। So these are also challenges of social media and causing problems for economy. Economy में और क्या, वोडाफोन आइडिया की 35% शेयर होल्डिंग भारत सरकार को मिली, वो सारा मुद्दा हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। फिर की इनडायरेक्ट टैक्स का वापस कलेक्शन बढ़ा है, भाई Economic Survey आने दो फिर देखेंगे। एक सरकारी कंपनी है सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, अब उसका प्राइवेटाइजेशन यानी निजीकरण हो रहा है, तो स्वाभाविक है वहाँ के जो एम्प्लॉयज़ है वो धमाल कर रहे हैं कि हमारी नौकरी चली जाएगी, और ये सब कम्युनिस्ट लेफ्ट पार्टीज हैं वो भी इसका धमाल कर रही हैं। अब वो इंडिविजुअल कंपनी के studies are not important. Economic survey पिछले दो साल में बोल ही चुका है कि ये सब कंपनियों को प्राइवेटाइज कर देना चाहिए, सरकार ने अपनी प्रेजेंस कम कर देनी चाहिए, और वैसे भी सरकार के पास इतना पैसा नहीं सबको वो चलाती रहे। तो कुछ नया बहुत बड़ा आ जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट बोल दे मत इसको डिसइन्वेस्टमेंट करो तो हम देखेंगे, otherwise will not go with that.
Ethics में एक और समाचार, ये ब्रिटेन का कोई प्रिंस एंड्रू है, उस पर मतलब Ethics में एटीट्यूड टुवर्ड्स वीमेन, हाँ तो प्रिंस एंड्रू पर नाबालिग लड़की पे बलात्कार का आरोप है। अब वो तो काफ़ी टाइम से चल रहा था, फिर सोशल मीडिया में हंगामा शुरू हुआ, तो अभी महारानी एलिजाबेथ ने इसके सारे मिलिट्री मेडल, सितारे, खिताब वापस ले लिए और इसको कहा गया है कि अब से आप प्रिंस नहीं प्राइवेट सिटीजन के रूप में अपने आप को कोर्ट में डिफेंड करो, आपको ये राजघराना जो है वो आपकी कोई इसमें मदद नहीं करेगा। तो इससे हमको क्या देखने को मिलता है, अब सोचिए मध्यकाल में और आधुनिक युग में भी, even in after this world war one, world war two, ये सब राजकुमारों ने कई महिलाओं का शोषण किया होगा, लेकिन सोशल मीडिया और डेमोक्रेसी पहले इतनी पावरफुल नहीं थी, तो ये सब औरतों की आवाज़ दबा देते थे, सारा केस रफा दफा हो जाता था। But now it is also causing them problems, और अब उनका ये सब जो दुष्कृत्य थे वो कम हो रहे हैं। तो ये सब role of social media positive negative उस हिसाब से लिख सकते हैं, डिपेंड करता है Ethics या निबंध में आपको क्या लंबा लिखना है। Ethics और उसमें भी वैल्यूज़, और वैल्यूज़ में एक वैल्यू क्या होनी चाहिए अपनी, हार्ड वर्क, परसीवरेंस, टिका रहना, मेहनत करते रहना। ये कोई नई लड़की मालविका बंसोद, उसने साइना नेहवाल को हरा दिया कुछ बैडमिंटन टूर्नामेंट में। तो हमको इसमें क्या समझना है, विजेता भी कठोर परिश्रम नहीं करे तो अपनी जीत को शाश्वत सस्टेनेबल नहीं रख सकता, नए लोग आकर उसका खिताब छीन लेते हैं। ये सब समझना किसको है, UPSC के सीनियर प्लेयर। कुछ वो एक बार उनका प्रीलिम क्लियर हो जाए तो वो ये समझते हैं कि उनको लाइसेंस मिल गया है कि UPSC उनको हर बार प्रीलिम क्लियर करवा देती, लेकिन ऐसा नहीं होता। आपको some of them continue to clear every year, लेकिन कुछ है उनका हर बार नहीं होता क्योंकि वो फिर रिवीजन नहीं करते। तो आप रिवीजन कीजिए। तो ये था आज का वीडियो। बाकी तो मैंने आपको बताया कल शनिवार को भी छुट्टी और रविवार को भी छुट्टी, तो डायरेक्टली मिलते हैं सोमवार को। और मंगलवार को ये मेरा mains Answer Writing का Free Lecture भी हो रहा है, so welcome to attend that. And again wish you all the best for the festivals. See you next time.